संडे के एल क्लासिको में मुंबई इंडियंस को मिली है उनकी चौथी हार। क्या इस हार के साथ PLAYOFF की रेस से हो गई है मुंबई इंडियंस बाहर? आज के सुपर संडे के बाद जहां IPL के 29 मैचेस पूरे हो चुके हैं, कौन सी होगी IPL की फाइनल टॉप 4? इस समय पर POINTS TABLE पे कौन सी टीम कितनी सॉलिड नजर आ रही है, किसके चांसेस कितने ज्यादा हैं PLAYOFF में जाने के लिए, उन सभी समीकरणों पर बात कर लेंगे। सीधा यहां से POINTS TABLE के ऊपर नजर डालते हैं कि IPL के पहले 29 मैचेस के बाद POINTS TABLE किस तरह से नजर आता है। राजस्थान, केकेआर, CSK, हैदराबाद, ये चारों टीमें सबसे कहीं ना कहीं आगे नजर आती हैं, क्योंकि हैदराबाद ने जरूर अभी 3 मुकाबले जीते हैं, साथ में लखनऊ और गुजरात ने भी तीन-तीन मैचेस ही जीते हैं, लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद ने अभी एक मुकाबला कम खेला है लखनऊ और गुजरात से। तो वहीं दूसरी तरफ केकेआर और राजस्थान का भी यही हाल है। जरूर राजस्थान ने अभी 5 मैचेस जीते हैं, लेकिन 4 मैचेस जीतने वाली कोलकाता नाइट राइडर्स ने अभी उनसे एक मैच कम, यानी कि अपने 5 मैचेस अभी तक IPL में खेले हुए हैं। इसके बाद अगर देख लिया जाए किन टीमों के चांसेस सबसे ज्यादा हमें नजर आते हैं, इस पूरे POINTS TABLE को तकरीबन 3 हिस्सों में बांटा जा सकता है। वो टीमें जो TOP 4 पर हैं वो एक हिस्से में आ जाएंगी, उसके बाद लखनऊ और गुजरात एक हिस्से में आएगी जिन्होंने 6 में से 3 जीते हैं, 3 मैचेस हारे हैं। उसके बाद पंजाब, मुंबई और दिल्ली एक ही पन्ने पर खड़ी हैं जिन्होंने 6 में से 2 मैच जीते हैं और उसमें से 4 मैचेस इन टीमों ने हारे हैं। इन तीनों में सबसे बेहतरीन net run rate Punjab Kings के पास माइनस जीरो पॉइंट टू वन का है। हालांकि पंजाब और मुंबई के नेट रन रेट में कुछ उतना ज्यादा अंतर नहीं है। और सबसे नीचे आखिरी हिस्से में आरसीबी है जिन्होंने 6 में से सिर्फ एक मुकाबला जीता है और 5 मैचेस इन टीमों ने अपने कहीं ना कहीं हारे हैं। अगर इस समय पर POINTS TABLE को हम देखें तो इसमें जरूर राजस्थान और कोलकाता ये दोनों टीमें सबसे थोड़ा सा आगे जरूर हैं, क्योंकि इन दोनों टीमों ने अपने तकरीबन सिर्फ एक मैचेस इन दोनों टीमों ने हारे हैं, जबकि केकेआर ने एक कम मैच खेलते हुए जो अपने 4 मैचेस जीते हैं, उस कारण से ये चेन्नई सुपर किंग्स से आगे हैं, क्योंकि चेन्नई ने अभी तक 2 मैचेस हारे हैं। अब यहां से ये बात कहीं ना कहीं कंफर्म है कि राजस्थान और कोलकाता नाइट राइडर्स का यहां से हमें PLAYOFF में जाना लगभग कंफर्म नजर आता है, क्योंकि एक कंफर्म्ड क्वालिफिकेशन के लिए राजस्थान रॉयल्स को बचे हुए 8 में से सिर्फ 4 मैचेस जीतने हैं, जबकि ऐसा ही जाता है कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए बचे हुए 9 में से इन्हें अपने 5 मैचेस जीतने हैं, क्योंकि 9 मैचेस अगर आप जीतेंगे 18 पॉइंट्स के साथ आपकी क्वालिफिकेशन वहां पर कंफर्म होते हुए नजर आएगी। जबकि अगर हम यहां पर बात करें चेन्नई सुपर किंग्स की, इनको बचे हुए 8 में से अपने 5 मुकाबले जीतने हैं, लेकिन यहां पर चांसेस कितने बाकी हैं मुंबई इंडियंस के, पंजाब किंग्स के और दिल्ली कैपिटल्स के, इन टीमों को अगर कंफर्म्ड क्वालिफिकेशन चाहिए तो बचे हुए 8 में से सात सात मुकाबले जीतने होंगे। जबकि अगर हम हैदराबाद की बात कर लें, वहां पर वहां पर लखनऊ की बात कर लें, गुजरात की बात कर लें, इन टीमों को भी अपने बचे हुए आठ में से अधिकतम छह या सात मैचेस जीतने। अगर हम देखें लखनऊ ने अभी छह में से तीन मैच जीते हैं, लखनऊ को कंफर्म क्वालिफिकेशन के लिए छह और मैचेस जीतने हैं, इनके पास आठ और मैचेस बाकी हैं, तो आठ में से छह इन्हें जीतने हैं। जबकि हम बात करें सनराइजर्स हैदराबाद की, इनके पास एक और मुकाबला भी बाकी है, तो इन्हें अपने नौ में से देखा जाए तो तकरीबन छह मुकाबले और जीतने हैं अगर एक कंफर्म क्वालिफिकेशन ये चाहते हैं, क्योंकि 18 पॉइंट्स के साथ जहां पर आप नौ मैचेस जीते होंगे आपकी क्वालिफिकेशन वहां कंफर्म हो जाती है। लेकिन अगर आप कहीं आठ मैचेस जीतते हैं तो 16 पॉइंट्स के साथ आपकी नेट रन रेट वहां जाती है, तो बाकी सामने वाली टीम जिसके आठ पॉइंट है आपकी नेट रन रेट उससे ज्यादा बेहतर होनी चाहिए। अगर यहां से पहले बात करें किस टीमों के किस टीम के सामने बचे हुए हैं मैचेस, उस हिसाब से देखें तो मुंबई इंडियंस के जो मैचेस बचे हुए हैं पहले उसके ऊपर यहां से अगर हम नजर डालें तो देखेंगे कि मुंबई इंडियंस ने जहां चेन्नई से अपना आज मुकाबला हारा है तो अट्ठारह तारीख को ये पंजाब से भिड़ेंगे। पंजाब के बाद राजस्थान से मैच है, दिल्ली से मैच है और लखनऊ से मैच है। अगर देखा जाए मुंबई के तकरीबन अगले चार से पांच मैचेस में इन्हें जो पंजाब से खेलना है, दिल्ली से खेलना है, वहां पर चुनौती शायद थोड़ी सी आसान हो सकती है क्योंकि ये दोनों टीमें अभी इनके बिल्कुल बराबर पर ही खड़ी हैं। लेकिन जो इनको राजस्थान से खेलना है, कुछ हद तक केकेआर से इनके दो मैचेस अभी बाकी हैं, हैदराबाद से एक मैच बाकी है, तो यहां पर थोड़ी सी चुनौतियां ज्यादा इंतजार कर रही हैं मुंबई इंडियंस का, because इस सीजन में जिस तरह राजस्थान रॉयल्स खेल रही हैं वो थोड़ा सा मुश्किल इनके लिए एक मुकाबला। फिर लखनऊ सुपर जायंट्स जरूर अपने लगातार दो मैचेस से हार चुके हैं, उनके सामने भी चुनौती उतनी आसान होगी नहीं। लेकिन अगर देखें इसमें मुश्किल मैचेस की गिनती ज्यादा है क्योंकि मुंबई इंडियंस को राजस्थान से एक मैच खेलना है, कोलकाता नाइट राइडर्स से आपको दो मैचेस खेलने हैं और आपको सनराइजर्स हैदराबाद से भी एक मुकाबला खेलना है। तो तकरीबन बचे हुए आठ में से चार मुकाबले तो यहां मुंबई इंडियंस के मुश्किल ही नजर आ रहे हैं, जहां पर चुनौती इतनी ज्यादा आसान इनके लिए होगी नहीं। इसके बाद बात कर लेते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की कि इनके जिस टीम के साथ मैचेस बचे हैं वहां पर क्या कुछ होगा, because अभी अगर देखा जाए लखनऊ सुपर जायंट्स ने अपने पांच में से सिर्फ तीन मुकाबले जीते हैं और इस समय POINTS TABLE पे ये नंबर पांच पर मौजूद हैं, जो छह मैचेस इन्होंने खेले हैं उसमें से। लखनऊ के अगर देखा जाए अगले दोनों मैचेस एक ही टीम के साथ है, इनको चेन्नई सुपर किंग्स से खेलना है। लखनऊ सुपर जायंट्स की अगर बात कर लें, इनके लिए चीजें काफी हद तक तभी ईजी होते हुए हमें नजर आएंगी अगर अगले दो मैचेस में ये टीम कमबैक करती है, क्योंकि पिछले दो मुकाबलों में लखनऊ सुपर जायंट्स को जिस तरह से मुकाबलों में हार मिल रही है, आज कोलकाता नाइट राइडर्स ने इन्हें एक मुकाबला हरा दिया है। तो ऐसे में अगर POINTS TABLE पे एक बार आदित्य आप वापस जाएंगे, पांच में से जो तकरीबन छह में से तकरीबन जो तीन मैचेस अभी तक लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने जीते हैं, अगर चेन्नई से खेलने वाले अगले दोनों मैचेस ये टीम हार जाती है, because Chennai इस समय इनसे आगे है, तो आठ में से तीन जीते होंगे, पांच मैच आप हार जाएंगे, तो उसके बाद आपके लिए हर एक मुकाबला जो इसके बाद आपके छह मैचेस और बचे होंगे वो छहों के छहों आपको जीतने होंगे अगर आप QUALIFY करना चाहते हैं। वापस आ जाइए जहां पर शेड्यूल है लखनऊ सुपर जायंट्स का, वहां हम देख सकते हैं फिर इनको राजस्थान से खेलना है, कोलकाता से खेलना है, इनको एसआरएच से खेलना है। तो कहीं ना कहीं उतनी आसान चुनौती इंतजार नहीं कर रही है लखनऊ सुपर जायंट्स का, इनके लिए भी फाइट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है कि अगर चेन्नई सुपर किंग्स के सामने जो लगातार अगले दो मैचेस 19 और 23 अप्रैल को खेलने हैं, वहां पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम को कुछ बेहतर मोमेंटम चाहिए, because लगातार दो मैच पहले दिल्ली से आप हारे, केकेआर से हारे, कहीं ना कहीं इस समय आपको दिल्ली वाला वो मैच खटक रहा होगा, वो मैच आपको जीत जाना चाहिए था। लेकिन मयंक यादव जब से टीम से बाहर गए हैं, इनकी जीतने की स्ट्रीक हमें टूटते हुए नजर आ रही है। इसके बाद यहां से बात कर लेते हैं हम सीधा गुजरात टाइटंस की टीम की, क्योंकि गुजरात भी बिल्कुल इनके बराबरी पर खड़ा है। पांच पर अगर POINTS TABLE पे लखनऊ है तो छठवें नंबर पर आपको गुजरात की टीम नजर आ रही है। छह में से तीन जीते हैं, तीन हारे हैं। फिलहाल बचे हुए आठ मुकाबलों में से गुजरात को छह मैचेस जीतने हैं। अगर इन आठ में से जो छह जीतने इनके मैचेस हैं किससे, दिल्ली से ये खेलेंगे, पंजाब से ये खेलेंगे, फिर दिल्ली से खेलेंगे, फिर आरसीबी से, फिर आरसीबी से। तो ये बात कहीं ना कहीं जरूर है कि गुजरात के जो अगले पांचों मैचेस हैं, अगर आपको आठ में से छह मैच जीतने हैं, अगले पांच मैच इनके कहीं ना कहीं थोड़ी सी वीक टीम्स के साथ हैं। हालांकि पंजाब से ये मैच हार कर आ रहे हैं, दिल्ली कैपिटल्स उत, अब उतनी मुश्किल चुनौती बन चुका है। पहले दिल्ली थोड़ा सा आसान था, लेकिन अब दिल्ली को एक बेहतर कॉम्बिनेशन मिल चुका है। फिर आरसीबी को तो हर टीम हराते हुए जा रही है। अगर सपोज कीजिए अगले पांच में से ये लोग चार मैच भी जीत जाते हैं, कहीं एक आधा मैच हार जाए, because इनके मैचेस कंपेरेटिव थोड़ी आसान टीमों के साथ हैं, तो ऐसे में इनके आखिरी तीन मैच मुश्किल हैं। फिर आपको CSK से खेलना है, केकेआर से खेलना है, एसआरएच से खेलना है। तो गुजरात की यहां पर यही कोशिश होनी चाहिए कि जो इनके अगले पांच दिल्ली, पंजाब और आरसीबी से इजी मैचेस हैं, उसमें से कम से कम चार जीते, ताकि बाद में जो चेन्नई, केकेआर और एसआरएच वाले मैच हैं, उन तीनों में से आपको सिर्फ एक जीतना होगा आगे QUALIFY करने के लिए। इसके बाद बात कर लेते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की। सनराइजर्स अभी वो एकमात्र टीम है जिसने अपने पांच मैचेस खेले हैं। कोलकाता भी इसके साथ में एक टीम है जिसने पांच मैच खेले हैं, लेकिन इनको अगर देखें तो इनके पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेवरेज है, एक मैच एक्स्ट्रा जो बचा हुआ है, इनको अपने नौ में से छह मैच जीतने, मतलब तीन मैचेस हारने का इनके पास एक ऑप्शन हो सकता है। यहां अगर देखा जाए आरसीबी, दिल्ली, आरसीबी अगले तीन मैचेस हैदराबाद के पास इजी, because जिस पोटेंशियल पे इस समय हैदराबाद की टीम परफॉर्म कर रही है, तो आरसीबी को दो मैचेस हराना इनके बाएं हाथ का खेल होना चाहिए। फिर इनके लिए थोड़े से मुश्किल मैचेस हैं, चेन्नई, राजस्थान दोनों इस समय TOP 4 में हैं, आपके ऊपर वाली टीम्स हैं, उनसे फाइट थोड़ी सी मुश्किल होगी। जबकि अंत आते आते इनके मैचेस कंपेरेटिव थोड़ी आसान टीमों से, मुंबई, लखनऊ, गुजरात और पंजाब, ये कहीं ना कहीं एक आसान कड़ी हो सकती है सनराइजर्स हैदराबाद के लिए, because Lucknow, Gujarat और पंजाब इन तीनों में से आप दो टीमों को तो एक आसान चेज, आसान टक्कर दे सकते हैं, जितना टैलेंट इस समय हमें सनराइजर्स हैदराबाद की टीम में कहीं ना कहीं नजर आता है। अब यहां से चेन्नई सुपर किंग्स को लेकर काफी ज्यादा बात हो रही है।
चेन्नई सुपर किंग्स छह में से अभी तक इन्होंने चार मैचेस जीते हैं, दो मैच ये टीम हारी है, प्लस 0.72 का इनका नेट रन रेट है। इनको बचे हुए आठ में से सिर्फ पांच मैच जीतने हैं, आठ में से इनको पांच मैच जीतने हैं, तो कहीं ना कहीं तीन मैचेस को हारने का लेवरेज ले सकते हैं। ये पूरी जो हम एस्टिमेशन कर रहे हैं, हम कंफर्म्ड क्वालिफिकेशन के हिसाब से कर रहे हैं कि टीमें अगर 9-9 मैचेस जीतेंगी तो 9 मैच जीतकर आपकी जो है वो क्वालिफिकेशन कंफर्म होगी। हालांकि टीमें 16 पॉइंट्स पर नेट रन रेट के आधार पर और 14 पॉइंट्स पर नसीब के आधार पर आगे जा सकती हैं, अगर बाकी कोई टीम उतना आगे नहीं आती है। अगर इनकी बात करें, इनके मैचेस कंपेरेटिव थोड़े से ईजी इनको मिल रहे हैं, बिकॉज लखनऊ से आप अगले दो मैचेस खेलेंगे। लखनऊ अभी लगातार दो मैच हार कर आ रहा है दिल्ली और कोलकाता के सामने, वहां हल्का सा आसान होगा। हैदराबाद के सामने इनको थोड़ी सी चुनौती हो सकती है कि हैदराबाद में इनकी टीम वहां कैसा परफॉर्म करती है, बिकॉज इस बार ये खेलेंगे चेपॉक में अपने घर में। अपने घर में वैसे भी चेन्नई अच्छा कर रही है इस सीजन में, तो इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर इनके पास आखिरी के अगर हम इनके देखें जो पांच मैचेस हैं वहां चीज़ें थोड़ी सी आसान है, क्योंकि आखिरी पांच में से आप तीन match to be said weaker team से खेल रहे हैं। दो पंजाब से हैं, एक आरसीबी से मैच है, वो मैचेस आसान होने चाहिए, जबकि राजस्थान में थोड़ी दिक्कत हो सकती है और जीटी उतना कुछ खास मुश्किल आपके लिए नहीं होना चाहिए। तो अगर देखा जाए इनके पास दो पंजाब के, टू बी से एक लखनऊ का जो अपने घर पर खेलेंगे, हैदराबाद का भी जो घर पर खेलेंगे इनके लिए बढ़िया होना चाहिए, और आरसीबी का मैच। तकरीबन जो इनके बचे हुए अभी आठ मैचेस है उसमें से पांच या छह मैचेस तो इजी नजर आ रहे हैं, जो थोड़े से मैचेस मुश्किल नजर आ रहे हैं, एक मैच जो ये लखनऊ के सामने खेलेंगे एकाना के अंदर, बिकॉज लखनऊ अपने घर में बहुत सॉलिड है, और एक मैच जो ये राजस्थान से खेलेंगे वो मुश्किल हो सकता है। वापस आ जाइए आदित्य POINTS TABLE पर। अगर इस समय पर देखा जाए तो राजस्थान और कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए गेम आसान होनी चाहिए आगे जाने के लिए, जिस फॉर्म में दोनों टीमें चल रही हैं, जबकि चेन्नई के भी चांसेस थोड़े से मजबूत हम कह सकते हैं, बिकॉज इनके जो आखिरी मैचेस हैं वो थोड़ी सी ईजियर टीम्स के साथ है, जो मैंने आपको अभी समझाया। उसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद की अगर बात करें, इनके भी मैचेस टू बी से ईजी टीम्स के साथ हैं और इन्होंने जो पांच में से तीन जीते हैं ये उस केस के चलते लखनऊ, गुजरात, पंजाब, मुंबई से आगे हैं, क्योंकि एक एक मैच कम खेला है और अगर ये अगला मैच जीत जाते हैं तो इनसे ऑटोमेटिकली आगे हो जाएंगे। तो अभी के आधार पर कहीं ना कहीं यही कहा जा सकता है कि जो राजस्थान, केकेआर, CSK, एसआरएच है, जो अभी के लिए टॉप चार है, वही आपको फाइनल टॉप चार बनते हुए नजर आ सकते हैं, बिकॉज एक तो इनके मैचेस भी आसान हैं और ये बाकी टीमों से थोड़ा ज्यादा आगे भी अभी नजर आ रही हैं। तो आप बताइए कमेंट सेक्शंस में आपके हिसाब से फाइनल टॉप चार क्या हो सकती है, जो अभी टॉप चार है क्या वही टॉप चार रहेगी या नीचे से कोई टीम आकर कर सकती है सरप्राइज। दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।